हलो एवरिवन, हमने लास्ट वीडियो में इंट्रोडक्शन किया था HTML का, जिसमें हमने basic कुछ concept पढ़े थे HTML के और आज हम HTML के elements पढ़ेंगे, सो सबसे बहले तो मैं आपको एक दफ़ा दिखाऊं कि element होते क्या है, उसके बाद हम element की definition या हम element को कैसे define करते हैं, उस चीज़ को देखते हैं, यह एक HTML फाइल है, ठीक है, जिसको मैं आपको run करा कर दिखाता हूं, तो आप देखें इसको, यहा welcome लिखा हुआ है, यह hello welcome हमारा एक element है, ठीक है, यह hello welcome भी हमारा एक element है, this is a link, ठीक है, यह भी हमारा एक element है, first name, यह भी हमारा एक element है, यह जो आपको box नजर आ रहा है, यह भी एक element है, ठीक है, यह जो last name है, यह भी element है, यह सारे के सारे क्या हैं, हमारे element है, इनको हम define करते ह html के tags तो मैं आपको बताता हूँ कि हम इनको कैसे define करते हैं तो देखें html element is defined by starting tag जब हम html के एक element को define कर रहे होते हैं तो हम एक starting tag लगाते हैं और it ends with a closing tag और हम उसको end करते हैं closing tag से तो एक starting tag होता है element को define करने का और एक closing tag होता है और उसके बीच में element का content होता है एक चीज मैं आपको बता दूँ कि html के जो सभी elements हैं उनमें लाजमी नहीं कि starting tag और closing tag हो काफी ऐसे होते हैं जिनमें starting tag नहीं होता जो मैं आपको आगे जाकर बताऊंगा कि कैसे उनमें नहीं होता और क्यों नहीं होता ठीक है यह आप देखें html elements को हम कैसे define करते हैं यह starting tag है और यह ending tag है starting tag के अंदर हम less than और greater than symbol के अंदर tag का नाम लिखते हैं ठीक है उसके बाद हम tag का content है यह tag के ending और starting के बीच में लिखते हैं यह ending है हमारी p tag की जिसमें हम less than और slash लगाते हैं फिर p और greater than यानि इसका मतलब है कि यह tag हमारा close हो गया है और इसके अंदर जो इस tag का content होगा वो हम लिखेंगे यह paragraph tag है तो हम इसके अंदर paragraph लिखते हैं ऐसे यह tag है जो starting tag है और यह ending tag है इसके अंदर content आएगा यह भी एक tag है ठीक है यह starting है और यह ending है और इसके अंदर content आएगा ऐसे so on ठीक है tag close है ठीक है और यह body tag start है और यह नीचे जाकर यहां पर देखें यह body tag close है ठीक है ऐसे यह tag start है और यह tag close है इसके अंदर इसका content है और starting tag और ending tag से एक element को define करते हैं ऐसे हमारे बहुत सारे टैग्स है जिनको हमने पढ़ना है HTML के अंदर और वन बाइवन हम उन special conclusion हो तो आप मैशी करके पूछ सकते हैं आप comment कर सकते हैं ऐने